आजकल मार्केट में देसी भुट्टे बहुत मिल रहे हैं। आज हम बनाएंगे देसी bhutte ka cheela या डोसा। यह recipe मैंने अपनी फ्रेंड हेमा से सीखी है। आप इस वीडियो को पूरा देखें, आपको ये recipe पसंद आए तो आप अपने चैनल cooking with Amrita को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। bhutte ka dosa बनाने के लिए मैंने एक देसी भुट्टा लिया है। भुट्टे के छिलके उतार लें। अब भुट्टे के दानों को निकालकर एक बाउल में ले लें। सबसे पहले भुट्टे के दाने एक लाइन से निकालें। जब ये एक लाइन से निकल जाएंगे तो फिर इसके दाने निकालने आसान हो जाएंगे। भुट्टे के सारे दानों को निकालकर एक बाउल में ले लें। इसमें यदि भुट्टे के बाल आ गए हों तो उसे निकाल दें। भुट्टे के दानों को एक दो पानी से अच्छे से धो लें। अब एक साफ सूखा मिक्सी का जार लें। जार में भुट्टे के दानों को डाल दें। अब इसमें एक हरी मिर्च, चार लहसुन की कलियां, आधी छोटी चम्मच sabut जीरा और हाफ कप पानी डाल दें। अब जार का ढक्कन बंद करके इसका एक पेस्ट तैयार कर लें। ताज़े भुट्टे का पेस्ट दरदरा तैयार होगा, ये बिल्कुल फाइन नहीं होगा। अब इसमें एक चौथाई कप गेहूं का आटा डालें। आटा डालकर इसे वापस से मिक्सी में मिक्स कर लें। भुट्टे और आटा का पेस्ट तैयार है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डालें। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। इसे वापस से मिक्सी में एक बार चला लें। भुट्टे के चीला या डोसा का बैटर बनके तैयार है। इसे एक बाउल में निकाल लें। जार में काफ़ी सारा बैटर बचा है। इसमें एक चौथाई कप पानी डालें, मिक्सी में मिक्स करें और इस बैटर को भी बाउल में ऐड कर दें। सारे बैटर को आपस में अच्छे से मिक्स करें। यह बैटर डोसा बनाने के लिए परफेक्ट है। यदि आपको चीले बनाने हैं इसमें पानी थोड़ा कम ऐड करें। अब डोसा बनाने के लिए मीडियम फ्लेम गैस पे एक तवा को गर्म करें। तवा गर्म हुआ या नहीं थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करके चेक कर लें। तवा अच्छे से गर्म हो गया है। अब एक लडल बैटर गर्म तवे पे डालें और बैटर को अंदर से बाहर की ओर गोल गोल घुमाते हुए डोसा फैला लें। गैस का फ्लेम शुरू से मीडियम है। डोसा फैलाने के बाद इसे एक मिनट के लिए छोड़ें। एक मिनट के बाद एक छोटा चम्मच तेल या घी डोसे के ऊपर स्प्रिंकल कर दें। डोसा कुक होते हुए टोटल दो मिनट हुए हैं। दो मिनट के बाद डोसे को पलट लें। डोसा एक तरफ से सिक गया है, दूसरी तरफ से भी इसे हम दो मिनट के लिए सेकेंगे।
दो मिनट सेकने के बाद डोसे को पलट लें। डोसा दोनों तरफ से अच्छे से सेक चुका है। हमारा एक डोसा बनके तैयार है। एक डोसा सेकने में टोटल टाइम फोर मिनट का लगा है। गर्म तवे पे एक लडल बैटर डालकर इसे डोसे की तरह फैला लें। मक्के के डोसे को कुक होने में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, इसीलिए हमें बार-बार तवे को ठंडा नहीं करना पड़ता। ये गर्म तवे पे भी अच्छा बनता है। डोसे को फैलाने के बाद इसे एक मिनट के लिए छोड़ें। एक मिनट के बाद इस पर तेल या घी स्प्रिंकल कर दें। वापस एक मिनट के बाद डोसे को पलट दें। दूसरी तरफ से भी डोसे को दो मिनट के लिए सेकें। दो मिनट के बाद पलट दें। आपका डोसा बनके तैयार है। इसी तरह से एक एक करके हम सारे डोसा को तैयार कर लेंगे। एक भुट्टे के बैटर से टोटल पाँच डोसे बने हैं। डोसे को आप टोमेटो केचप या चटनी या फिर आम की लौंजी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अभी मैं आपको डोसा का थिकनेस दिखाती हूँ। ये काफ़ी पतले बने हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें।